हेलो डियर फ्रेंड्स, welcome है आप सभी का Tanu Classes ArtCom में। तो आज हम लोग ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन यानी mcq सॉल्व करेंगे साइकोलॉजी यानी मनोविज्ञान के। सभी क्वेश्चन से काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है क्योंकि सभी क्वेश्चन को आपका ऑफिशियल मॉडल पेपर से लिया गया है। इनमें से बहुत सारे क्वेश्चन ऐसे हैं जो बोर्ड एग्जाम में पूछे जा चुके हैं, इसलिए ये सारे क्वेश्चन काफ़ी इंपॉर्टेंट है। और आपको पता है कि पिछले एग्जाम में जो पूछे जाते हैं या फिर प्रीवियस ईयर का जो क्वेश्चन होता है वो बहुत सारे क्वेश्चन आपको बोर्ड एग्जाम में सेम टू सेम पूछ दिया जाता है, ठीक है। इसलिए मैं चाहूँगा कि आप सभी क्वेश्चन को डील करेंगे, सारे क्वेश्चन का आंसर को मेरे साथ कमेंट करते हुए चलेंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। सबसे फर्स्ट क्वेश्चन को डील करेंगे। सबसे फर्स्ट क्वेश्चन हम लोगों से क्या करा, सबसे फर्स्ट क्वेश्चन करा कि निम्नांकित में कौन मनोवैज्ञानिक गुण नहीं है। ऑप्शन आपके सामने दिया गया है बुद्धि, अभिक्षमता, अभिरुचि या फिर अवलोकन। Which which of the following is not a psychological attribute, intelligence, aptitude, interest और ऑब्जर्वेशन। तो इसका जो राइट आंसर जो हो जाएगा वो हो जाएगा अवलोकन यानी ऑब्जर्वेशन। ऑब्जर्वेशन क्या नहीं है, मनोवैज्ञानिक गुण नहीं है। इस तरह से राइट आंसर क्या हो गया, ऑप्शन डी राइट आंसर हो जाएगा फर्स्ट नंबर क्वेश्चन का। बुद्धि हो गया, अभिक्षमता हो गया, उसके बाद अभिरुचि, ये सारे क्या है, ये तीनों के तीनों क्या है, मनोवैज्ञानिक गुण है। बाकी अवलोकन जो है वो मनोवैज्ञानिक गुण के अंतर्गत नहीं आते हैं। अब देखते हैं सेकंड नंबर क्वेश्चन क्या करा। सेकंड नंबर क्वेश्चन करा कि इनमें से कौन शाब्दिक परीक्षण नहीं है, ठीक है। शाब्दिक परीक्षण के बारे में आपको पढ़ाया गया फर्स्ट चैप्टर में, which one of the following is not a verbal test, ठीक है। पास आ, पास एलोंग परीक्षण या फिर ब्लॉक डिजाइन परीक्षण या फिर बिने परीक्षण या फिर और बहुत दोनों, ठीक है। तो इसका जो राइट आंसर जो हो जाएगा सेकंड नंबर क्वेश्चन का वो हो जाएगा और बहुत दोनों, यानी ये जो है पास एलोंग परीक्षण और ब्लॉक डिजाइन परीक्षण जो है ये शाब्दिक परीक्षण नहीं है। बाकी बिने जो परीक्षण है ये बिने साहब का जो परीक्षण है, यानी बिने कौन है, साइकोलॉजिस्ट हैं, ये साइकोलॉजी के नाम पर ही उन्हें का उन्हें उनके परीक्षण का नाम रखा गया। तो बिने परीक्षण जो है ये क्या है, शाब्दिक परीक्षण है। बाकी पास एलोंग परीक्षण और ब्लॉक डिजाइन परीक्षण जो है वो क्या नहीं है, मतलब शाब्दिक परीक्षण नहीं है, ठीक है। तो इस तरह से राइट आंसर क्या हो गया, ऑप्शन डी राइट आंसर होगा सेकंड नंबर क्वेश्चन का। अब देखिए थर्ड नंबर क्वेश्चन करा कि जिन व्यक्तियों की बुद्धि लब्धि 80 से 89 यानी 80 टू 89 के बीच होती है उन्हें कहते हैं individual whose IQ scores range between 80 to 89 is called are called, ठीक है। आपके सामने ऑप्शन रखा गया। तो इसको जो कहते हैं मोरोन कहते हैं। क्या कहते हैं इसको, मोरोन कहते हैं। यानी आईक्यू लेवल आप निकालने जानते हैं, आईक्यू लेवल निकालने का फॉर्मूला क्या होता है, M A by C A, ठीक है। M A by C A, ये फॉर्मूला मैं बार बार बता दिया हूँ, बहुत सारे फॉर्मूला आते हैं इस या फिर फर्स्ट चैप्टर जो है आपका साइकोलॉजी नहीं मनोविज्ञान में बहुत सारे फॉर्मूले थे, उसमें आपको बेस्ट फॉर्मूला सबसे यही फॉर्मूला है, आपको ये चीज़ याद रखना, ठीक है। तो इस फॉर्मूला से आप आईक्यू निकालेंगे और आईक्यू का रेंज जिस, जिसका 80 से 89 के बीच होगा उसको क्या कहेंगे, मोरन कहेंगे। इस तरह से थर्ड नंबर क्वेश्चन का ऑप्शन ए राइट आंसर हो जाएगा। अब देखिए फोर्थ नंबर क्वेश्चन क्या करा है, काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, साइकोलॉजी है, और क्वेश्चन करा है कि बहुबुद्धि का सिद्धांत प्रतिपादित किया, यानी बहुबुद्धि का सिद्धांत किसने दिया, कहने का मतलब यही है गिलफोर्ड ने या फिर गार्डनर ने या फिर मर्फी ने या फिर इनमें से कोई ने। तो यहाँ जो बहुबुद्धि का जो सिद्धांत दिए थे वो गिलफोर्ड साहब ने दिए थे। कौन दिए थे, गिलफोर्ड साहब ने बहुबुद्धि का सिद्धांत का प्रतिपादन किया था। इस तरह से फोर्थ नंबर क्वेश्चन का ऑप्शन ए करेक्ट आंसर हो जाएगा। अब देखते हैं नेक्स्ट नंबर क्वेश्चन क्या करा।
नेक्स्ट क्वेश्चन करा कि डिफरेंशियल अभिवृत्ति परीक्षण में कुल परीक्षण के शामिल है, यानी in differential aptitude test in test the number of test includes are, ठीक है, यानी इंक्लूडेड are मतलब कितना है, कितना परीक्षण इसके अंतर्गत आते हैं डिफरेंशियल अभिवृत्ति परीक्षण में। आपके सामने ऑप्शन है छः, दस, आठ या फिर नौ। तो इसमें जो टोटल परीक्षण जो आते हैं इसमें आठ परीक्षण आते हैं, किसके अंतर्गत, डिफरेंशियल अभिवृत्ति परीक्षण के अंतर्गत टोटल आठ परीक्षण शामिल है, यानी आठ परीक्षण आते हैं। तो ऑप्शन सी करेक्ट आंसर हो जाएगा पांचवा नंबर क्वेश्चन का। देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन क्या करा है। नेक्स्ट क्वेश्चन करा है कि मनोदैहिक शील गुणों के गत्यात्मक संगठन के रूप में व्यक्तित्व को किसने परिभाषित किया, ठीक है। आपके सामने ऑप्शन है वाटसन ने या फिर लेविन ने या फिर ऑलपोर्ट ने या फिर इनमें से कोई नहीं। Who defined personality as a dynamic organisation of psychophysical traits, ठीक है। तो आपके सामने ऑप्शन रखा गया, तो इसका जो राइट आंसर जो हो जाएगा वो हो जाएगा कौन, ऑलपोर्ट साहब ने। यानी ऑलपोर्ट ने मनोदैहिक शील गुणों को मनोदैहिक शील गुणों के गत्यात्मक संगठन के रूप में व्यक्तित्व को परिभाषित किया थी। इसका राइट आंसर क्या होगा, ऑप्शन सी राइट आंसर हो जाएगा सिक्स नंबर क्वेश्चन का। अब देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन क्या करा। नेक्स्ट क्वेश्चन करा कि निम्न में से कौन सब का एक प्रकार नहीं है, ठीक है, सब का एक प्रकार नहीं है। The process of transfer of meaning from one person to another person is called, क्या कहते हैं, ठीक है। आपके सामने ऑप्शन रखा गया सामाजिक स्व या फिर संबंधात्मक स्व या फिर व्यक्तित्व स्व या फिर पहचान स्व। तो इसका जो राइट आंसर जो हो जाएगा वो हो जाएगा पहचान स्व, यानी निम्न में से कौन सब का एक प्रकार नहीं है, ये जो पहचान स्व है यानी कम्युनिटी कम्युनिकेटर जिसको बोलते हैं, ये स्व का एक प्रकार नहीं है। बाकी सामाजिक स्व, उसके बाद संबंधात्मक स्व, उसके बाद व्यक्तिगत स्व, ये क्या है, सब का एक प्रकार है, ठीक है। ऑप्शन डी करेक्ट आंसर हो जाएगा सेवंथ नंबर क्वेश्चन का। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर देखते हैं, टाइम नहीं लिया जाएगा, काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। वैसे भी आपका फर्स्ट चैप्टर से बहुत सारे क्वेश्चन से रिलेटेड है, बहुत सारा क्वेश्चन आपका मनोवैज्ञानिक गुणों में विभिन्नता यानी साइकोलॉजी का फर्स्ट चैप्टर से लिया गया है और वो चैप्टर आपको पूरा तरह से कंप्लीटली पढ़ा दिया है। काफी इंपॉर्टेंट चैप्टर है चैप्टर फर्स्ट। क्वेश्चन क्या करा है कि निम्न में से कौन आत्मनियंत्रण की तकनीक नहीं है, ठीक है। Which one is not, which one is not the technique of self control, ठीक है। तो आत्म प्रबलन या फिर आत्मनिर्देशन या फिर आत्मनियमन या फिर व्यवहार परीक्षण, ठीक है। Self in self reinformation, self interaction, self regulation, observation behaviour, observation of behaviour, ठीक है। तो यहाँ जो राइट आंसर जो हो जाएगा वो हो जाएगा आपका आत्मनियमन यानी सेल्फ रेगुलेशन। ये जो है ये एक नियंत्रण मतलब नहीं है अपने आप को, यानी आत्मनियंत्रण का एक तकनीक नहीं है, आत्मनियंत्रण का एक टेक्निक नहीं है, तकनीक नहीं है, ठीक है। बाकी तीनों की तीनों उसको क्या हो गया, आत्म प्रबलन, उसके बाद आत्म निर्देशन, उसके बाद व्यवहार परीक्षण, ये तीनों की तीनों तकनीक क्या है, मतलब आत्मनियंत्रण का तकनीक है ये तीनों तकनीक, ठीक है। बाकी आत्मनियमन जो नियमन जो है या आत्म नियंत्रण का तकनीक नहीं है। ऑप्शन सी करेक्ट आंसर हो जाएगा एट नंबर क्वेश्चन का। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर देखते हैं। क्वेश्चन करा कि आत्मसिद्धि यानी आत्मसिद्धि की अवधारणा को प्रस्तुत किया, किसने प्रस्तुत किया? The concept of self actualisation was introduced by, option आपके सामने रॉजर्स ने, फिर मास्लो ने, मास्लो ने या फिर युंग ने या फिर फ्रायड ने।
तो इसको जो प्रस्तुत किए थे ये मास्लो साहब ने प्रस्तुत किए थे। किसने? यानी मास्लो साहब एक फेमस साइकोलॉजिस्ट थे, मनोवैज्ञानिक थे, इन्होंने ही आत्मसिद्धि, आत्मसिद्धि की अवधारणा को प्रस्तुत किया था, ठीक है। तो ऑप्शन बी करेक्ट आंसर हो जाएगा नाइन्थ नंबर क्वेश्चन का। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन हम लोगों को क्या करा, टेंथ नंबर क्वेश्चन करा कि सामूहिक अचेतन के विषय को कहा जाता है, यानी सामूहिक अचेतन के विषय यानी the concept of collective unconscious is called, क्या कहते हैं उसको? पर्सोना कहते हैं, एनिमा कहते हैं, फिर आर्केटाइप कहते हैं, या फिर मनोग्रंथि कहते हैं। देखिए इसको जो कहा जाता है इसको आर्केटाइप कहा जाता है। क्या कहा जाता है? यानी सामूहिक अचेतन के विषय को क्या कहते हैं? आर्केटाइप कहते हैं, ठीक है। यानी ऑप्शन सी करेक्ट आंसर हो जाएगा टेंथ नंबर क्वेश्चन का। नेक्स्ट तो विकास का सही क्रम है, यानी व्यक्तित्व विकास का जो सही क्रम होता है, सही जो सीक्वेंस होता है वो क्या होता है, ठीक है। ऑप्शन आपके सामने दिया गया है, अहन पराहन उपहन, या फिर उपाहन पराहन अहन, या फिर उपाहन अहन पराहन, या फिर पराहन अहन उपाहन, ठीक है। ये तीनों चीज आपको पढ़ाया गया है फर्स्ट चैप्टर मनोवैज्ञानिक गुणों में विभिन्नता, यानी साइकोलॉजी का फर्स्ट चैप्टर में आपको पढ़ा दिया गया है। The correct sequence of personality development is ego super ego id, या फिर इड सुपर ईगो ईगो, या फिर इड ईगो सुपर ईगो, या फिर आपके सामने ऑप्शन रखा गया है सुपर ईगो इड का, ठीक है। तो यहाँ जो राइट आंसर जो हो जाएगा इलेवंथ नंबर क्वेश्चन का वो हो जाएगा आपका उपाहन अहन पराहन, यानी इड ईगो सुपर ईगो, यानी ऑप्शन सी करेक्ट आंसर हो जाएगा। यही होता है व्यक्तित्व विकास का सही क्रम, ठीक है। सबसे पहला किसको रखा गया? उपाहन को रखा गया, अहन को और पराहन को बाद में रखा गया। इसको, इसका सीक्वेंस यही होता है, इसको उलट पुलट नहीं करेंगे जब भी आपको पूछा जाएगा बोर्ड एग्जाम में, ठीक है। यानी ऑप्शन सी करेक्ट आंसर हो जाएगा। अब देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन करा कि टी ए टी यानी टी ए टी व्यक्तित्व मापन एक प्रकार का परीक्षण है। सही बात है, T A T personality measured is a type of, किस प्रकार का परीक्षण है, इसमें कैसे परीक्षण किए जाते हैं? पेपर पेंसिल जांच के द्वारा, फिर प्रश्नावली के द्वारा, फिर आत्मविवरण आविष्कारिका के द्वारा, फिर परिक्षेपी के द्वारा। तो टीएटी में जो होता है इसमें क्या होता है कि परिक्षेपी होता है, क्या होता है? नहीं, प्रोजेक्टिव टेस्ट होता है। ये एक प्रोजेक्टिव टेस्ट है। टीएटी व्यक्तित्व मापन एक प्रकार का क्या है? परीक्षण है, और ये क्या है? प्रोजेक्टिव टेस्ट है, यानी परिक्षेपी, यानी ऑप्शन डी करेक्ट आंसर हो जाएंगे ट्वेल्थ नंबर क्वेश्चन का, ठीक है। अब नेक्स्ट क्वेश्चन कर रहा है कि तनाव उत्पन्न करने वाले कारक को क्या कहते हैं? The factor, the factor originates stress, तो इसको क्या कहते हैं? अनुकरण कहते हैं, प्रतिबलक कहते हैं, या फिर प्रत्याहार कहते हैं, फिर प्रतिगमन कहते हैं। तो इसको जो कहते हैं स्ट्रेस उत्पन्न करने वाले को स्ट्रेसर कहते हैं। क्या कहते हैं? स्ट्रेस उत्पन्न वाले को स्ट्रेसर कहते हैं। ऑप्शन बी आपका राइट आंसर हो जाएगा। यहाँ देख सकते हैं स्ट्रेस उत्पन्न करने वाले, स्ट्रेस ओरिजिनेट करने वाले को क्या कहेंगे? वो फैक्टर को क्या कहेंगे? स्ट्रेसर कहेंगे, नहीं प्रतिबलक कहेंगे। ऑप्शन बी करेक्ट आंसर हो जाएंगे थर्टी नंबर क्वेश्चन का। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या करा है कि प्रसिद्ध मनोवैज्ञानिक हंस सेली संबंधित है, यानी famous psychologist Hans Selye is associated with, ये किसके साथ संबंधित है? अभी पर, अभिप्रेरकों के संघर्ष के क्षेत्र से, या फिर तनाव के अध्ययन के क्षेत्र से, या फिर सामाजिक के, सामाजिकरण के अध्ययन के क्षेत्र से, या फिर इनमें से किसी क्षेत्र में से नहीं। तो ये जो संबंधित है ये संबंधित है तनाव के अध्ययन के क्षेत्र से, यानी कौन सा फील्ड से? फील्ड ऑफ स्टडी स्ट्रेस, यानी field of study of stress, स्ट्रेस इसी क्षेत्र से ये संबंधित है, मतलब इसी का स्टडी करते हैं प्रसिद्ध मनोवैज्ञानिक हंस सेली ने। ऑप्शन बी करेक्ट आंसर हो जाएंगे 14 नंबर क्वेश्चन का। नेक्स्ट क्वेश्चन करेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कह रहा है कि मन मस्तिष्क यानी मन मस्तिष्क तथा प्रतिरक्षक तंत्र के आपसी संबंधों को अध्ययन करने वाले विज्ञान को कहा जाता है। ठीक है, the science of studying the relationship among mind, brain and defence mechanism is called. क्या कहते हैं इसको? साइको न्यूरो इम्यूनोलॉजी या फिर फैकल्टी साइक्लो साइकोलॉजी या फिर फंक्शनल साइकोलॉजी या फिर नन ऑफ this आपका लास्ट ऑप्शन में दिया गया है। तो इसको जो कहते हैं साइको न्यूरो इम्यूनोलॉजी कहते हैं। क्या कहते हैं? साइको न्यूरो इम्यूनोलॉजी, यानी जिस बुक में, जिस विज्ञान में मन मस्तिष्क तथा प्रति, प्रतिरक्षक तंत्र के आपसी संबंध के बारे में अध्ययन किया जाता है, स्टडी किया जाता है, तो उसको क्या कहते हैं? साइको न्यूरो इम्यूनोलॉजी कहते हैं। ठीक है, काफी इंपॉर्टेंट बुक होता है। इस बुक को अगर आप पढ़ेंगे तो आपका माइंड एकदम खुलेगा, यानी माइंड में बहुत सारे आइडियाज आते हैं, बेस्ट बेस्ट आइडियाज आते हैं। ठीक है, यानी ऑप्शन ए करेक्ट आंसर हो जाएंगे फिफ्टीन नंबर क्वेश्चन का। नेक्स्ट क्वेश्चन करा कि सामान्य असामान्य तथा श्रेष्ठ में अंतर होता है, यानी केवल जो अंतर होता है यानी डिफरेंस जो होता है normal, abnormal and superior differ only in. ठीक है, इसमें क्या किस चीज़ का डिफरेंस होता है, मात्रा का, दूरी का या फिर क्रम का या फिर समय का। ठीक है, तो इसमें डिग्री का ही डिफरेंस होता है। क्या होता है? डिग्री यानी मात्रा का ही डिफरेंस होता है। सामान्य असामान्य यानी श्रेष्ठ में केवल किस चीज़ का अंतर होता है, किस चीज़ का डिफरेंस होता है, डिग्री यानी मात्रा का ही अध्ययन अंतर होता है, डिफरेंस होता है। इसी के माध्यम से यानी इसी को बेस मानकर, डिग्री को बेस मानकर, मात्रा को बेस मानकर सामान्य, असामान्य और श्रेष्ठ कैटेगरी की तैयारी की जाती है। मतलब श्रेष्ठ कैटेगरी जो होता है ये तीनों कैटेगरी को तैयार किया जाता है, रेडी किया जाता है। ठीक है, अब नेक्स्ट क्वेश्चन करेंगे। क्वेश्चन करा कि आईसीडी टेन प्रस्तुत किया गया, यानी ICD ten was proposed by, ये किसके द्वारा प्रस्तुत किया गया? अमेरिकी मनो, मनो मनोरोग संघ द्वारा, फिर विश्व स्वास्थ्य संगठन द्वारा, या फिर भारतीय मनोरोग संघ द्वारा, या फिर इनमें से कोई नहीं। तो आईसीडी टेन जो प्रस्तुत किया गया था ये डब्ल्यू एच ओ का तरफ से, यानी हु का तरफ से, वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन का तरफ से ये प्रस्तुत किया गया आईसीडी टेन, यानी ऑप्शन बी करेक्ट आंसर हो जाएंगे सेवनटीन नंबर क्वेश्चन का। ठीक है, अब नेक्स्ट क्वेश्चन कर रहा है कि मानसिक रूप से स्वस्थ व्यक्तियों के जीवन दर्शन में पाई जाती है, यानी मानसिक रूप से स्वस्थ व्यक्तियों के जीवन दर्शन में क्या पाई जाती है? The philosophy of life, the philosophy of life of a mental healthy person possess possess. ठीक है, तो आपके सामने ऑप्शन रखा गया निश्चितता या फिर दूसरों के जीवन दर्शन की नकल या फिर अपूर्वता या फिर इनमें से कोई नहीं। तो उसमें जो होती है निश्चितता पाई जाती है। क्या पाई जाती है? निश्चितता पाई जाती है, यानी मानसिक रूप से स्वस्थ व्यक्तियों के जीवन में जीवन दर्शन में पाई जाती है, तो निश्चितता पाई जाती है। ऑप्शन ए करेक्ट आंसर हो जाएंगे एटीन नंबर क्वेश्चन का। ठीक है, अब नेक्स्ट क्वेश्चन करा कि कैटेटोनिक यानी कैटेटोनिक स्पूटर सॉरी स्टूपर एक लक्षण है, यानी कैटेटोनिक स्टूपर एक लक्षण है रोग भ्रम का या फिर मनोविदालिता का या फिर रूपांतरण मनोविकृति का या फिर इनमें से कोई नहीं। तो ये जो एक भ्रम है ये मनोविदालिता का भ्रम है। क्या है? यानी नाइनटीन नंबर क्वेश्चन में क्या करा है कि कैटेटोनिक स्टूपर जो एक लक्षण है ये किस चीज का लक्षण है? तो मनोविदालिता का लक्षण है। ठीक है, यानी ऑप्शन बी करेक्ट आंसर हो जाएंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन करेंगे, क्वेश्चन ट्वेंटी करा है कि बुलिमिया एक ऐसी विकृति है, क्या करा कि बुलिमिया एक ऐसी विकृति है जिसमें भूख कम लगती है या फिर प्यास अधिक लगती है या फिर भूख अधिक लगती है या फिर प्यास कम लगती है। Bulimia is such a disease in which, क्या करते हैं इसमें जो होता है भूख कम लगती है, हंगर is less, यानी भूख की कमी होती है, भूख लगता ही नहीं है, अगर आप खाएंगे नहीं खाएंगे, अगर आप कोई इफेक्ट नहीं पड़ेगा अगर आपको बुलिमिया नामक विकृति हो जाए तो। बुलिमिया एक ऐसी विकृति है जिसमें क्या होती है, भूख कम लगती है, ठीक है। तो अब नेक्स्ट क्वेश्चन करेंगे 21 क्वेश्चन क्या करा कि एनोरेक्सिया, क्या करा, एनोरेक्सिया नर्वोसा किस विशेषता होती है? एनोरेक्सिया, एनोरेक्सिया नर्वोसा की विशेषता होती है निद्रा व्याघात या फिर अपर्याप्त भोजन से वजन में कमी या फिर स्वाभाविक दुर्बलता या फिर इनमें से कोई नहीं, ठीक है। तो इसमें जो होती है निद्रा व्याघात होती है, क्या होती है, 21 नंबर क्वेश्चन क्या करा, सॉरी इसमें जो होती है अपर्याप्त भोजन से वजन में कमी होती है, क्या होती है, यानी एनोरेक्सिया नर्वोसा की विशेषता क्या होती है कि इसमें अपर्याप्त भोजन से वजन में क्या होती है, कमी आती है, यानी less of weight due to क्या हो जाएंगे, less of weight due to in inadequate, in inadequate क्या हो जाएंगे, इंडिक्वेट, यानी ऑप्शन बी करेक्ट आंसर हो जाएंगे 22 नंबर क्वेश्चन का, यानी 21 नंबर क्वेश्चन का ऑप्शन बी करेक्ट आंसर हो जाएंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन करा कि मनोचिकित्सा का जो उद्देश्य है वो क्या है, यानी मनोचिकित्सा the purpose of psychotherapy, इसका जो मेन एम होता है ये क्या होता है, रचनात्मक समायोजन या फिर विद वंशात्मक समायोजन या फिर जीवन शैली के सुधार में सहायता या फिर और सौ दोनों, ठीक है। तो ये जो इसका जो मेन एम होता है मनोचिकित्सा का, यानी जो मेन पर्पस होता है साइकोथेरेपी का, to help improve life style, यानी to help improve life style यानी जीवन शैली के सुधार में सहायता करना, यानी जीवन को अच्छा अच्छा से अच्छा तरीका से जीने के लिए सिखाना या फिर अच्छा से अच्छा लेवल में लेके जाना जीवन को, यही मेन एम होता है मनोचिकित्सा का, ठीक है। यानी मन की चिकित्सा, माने एक तरह से मन के बारे में पूरा तरह से अध्ययन किया जाता है मनोचिकित्सा में। तो मनोचिकित्सा का मेन पर्पस यही होता है कि जीवन शैली को अच्छा से अच्छा लेवल मिले, अच्छा से अच्छा लेवल तो लेवल में लोग अपना जीवन जी सके। तो ऑप्शन सी करेक्ट आंसर हो जाएंगे 22 नंबर क्वेश्चन का, ठीक है। अब नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, 22 नंबर क्वेश्चन का राइट आंसर क्या हो गया, ऑप्शन सी क्या हो जाएंगे, 22 नंबर क्वेश्चन का ऑप्शन सी राइट आंसर हो जाएंगे। अब देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन करा कि क्रमबद्ध अवसंवेदीकरण, क्या करा कि क्रमबद्ध अवसंवेदीकरण का प्रतिपादन किसने किया, ठीक है, जेबी वाटसन ने, फिर लेजारस ने, या फिर लिंड लिंडस लिंडस ने, या फिर साल्टर और साल्टर और वोल्फ ने, ठीक है। तो ये जो प्रतिपादन किए थे क्रमबद्ध अवसंवेदीकरण का जो प्रतिपादन किए थे ये साल्टर और वोल्फ ने किए थे। किस कौन ने, साल्टर और वोल्फ ने। ये कौन थे, ये मनोवैज्ञानिक मनोवैज्ञानिक थे, यानी मनोविज्ञान का अध्ययन करते थे, ठीक है। तो option A right, option D correct answer हो जाएंगे 23 नंबर क्वेश्चन का। अब नेक्स्ट क्वेश्चन करा कि मनोविदालिता, ये सभी क्वेश्चन से काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, किसी भी क्वेश्चन जो किसी भी क्वेश्चन को इग्नोर करने के लायक नहीं है, सारे क्वेश्चन जो काफी यूनिक है और बहुत सारे क्वेश्चन आपको तो बोर्ड एग्जाम में डायरेक्ट पूछे जा चुके हैं पिछला ईयर में, ठीक है। तो सभी क्वेश्चन से इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, जो क्वेश्चन आपको याद नहीं हो तो वो क्वेश्चन का आप स्क्रीनशॉट लेंगे, स्क्रीनशॉट लेकर के एक से दो बार देखेंगे तो आपको याद हो जाएगा, ठीक है। 24 नंबर क्वेश्चन करा कि मनोविदालिता के रोगी में सबसे ज्यादा पाई जाती है श्रवण विभ्रांति या फिर दैहिक विभ्रांति या फिर दृष्टि विभ्रांति या फिर स्पर्श विभ्रांति। तो ये जो रोग होती है यानी मनोविदालिता, जिस जिस व्यक्ति में मनोविदालिता की बीमारी पाई जाती है या फिर मनोविदालिता के रोगी में जो पाई जाती है सबसे ज़्यादा अगर पाई जाती है तो उसमें श्रवण विभ्रांति पाई जाती है, ठीक है। क्या पाई जाती है? श्रवण विभ्रांति पाई जाती है, ठीक है, यानी ऑप्शन ए करेक्ट आंसर हो जाएंगे 24 नंबर क्वेश्चन का। अब नेक्स्ट क्वेश्चन करा कि समय प्रबंधन कौशल है, यानी समय प्रबंधन टाइम मैनेजमेंट जो कौशल है वह कैसा है, व्यक्तिक या फिर सामूहिक या फिर धार्मिक या फिर राजनीतिक। तो ये सॉरी, तो ये जो है व्यक्तिक है, यानी समय प्रबंधन यानी टाइम मैनेजमेंट जो वह क्या है, पर्सनल मतलब कौशल यानी पर्सनल स्किल है, यानी ऑप्शन ए करेक्ट आंसर हो जाएगा 25 नंबर क्वेश्चन का, ठीक है। Time management is a personal skill, ठीक है। अब नेक्स्ट क्वेश्चन करा कि साक्षात्कार कौशल एक प्रक्रिया है, ठीक है, यानी साक्षात्कार कौशल जो है ये एक प्रक्रिया है। Interview skill is a process of, क्या होता है साक्षात्कार में, साक्षात्कार के बारे में ये भी आपका क्वेश्चन जो है फर्स्ट चैप्टर से लिया गया है साइकोलॉजी का, यानी मनोवैज्ञानिक गुणों में विभिन्नता से आपका ये क्वेश्चन आया है। तो साक्षात्कार कौशल में क्या होता है कि आमने सामने वार्तालाप होती है या फिर दूरभाष पर वार्तालाप होती है या फिर प्रश्नावली भरना या फिर अनुसूची की प्रक्रिया, ठीक है। तो इसमें जो होती है आमने सामने यानी फेस टू फेस, यानी फेस टू फेस इंटरेक्शन होता है, यानी interview is a skill is a process of face to face interaction, interview is a process of face to face interaction, यानी ऑप्शन ए करेक्ट आंसर हो जाएंगे 26 नंबर क्वेश्चन का। कोई कंपनी में जाते हैं, कोई अगर स-, कोई अगर कर्मचारी जाते हैं कि अपना जॉब खोजने के लिए कहीं कोई क-, कंपनी में, कोई बड़े कार कंपनी में कहीं भी जाते हैं, कोई भी ऑफिस में अगर जॉब लेने के लिए जाते हैं तो वहाँ क्या होता है कि साक्षात्कार, साक्षात्कार होता है। जो जॉब लेने के लिए जाते हैं उनको आगे बैठा दिया जाता है और उनसे एक व्यक्ति क्या करते हैं, वार्तालाप करते हैं, वार्ता, वार्तालाप के जरिए प्रश्न पूछते हैं, मतलब बहुत सारी चीज़ पूछते हैं उनके बारे में, ट्रेनिंग के बारे में, उनकी जानकारी क्या है कि नहीं है, उसको पूरा तरह से पूछा जाता है। तो यही होता है साक्षात्कार यानी इंटरव्यू, ठीक है। तो साक्षात्कार में क्या होता है, आमने सामने बातचीत होती है, वार्तालाप होती है। 27 नंबर क्वेश्चन करा कि निम्नलिखित में कौन सामाजिक असुविधा से संबंधित नहीं है, ठीक है। सामाजिक असुविधा, in which of the following is not related to social disadvantage, ठीक है। तो यहाँ आपके सामने ऑप्शन रखा गया बेकारी, वंचन या फिर निर्धनता या फिर रोजगार, ठीक है। तो यहाँ जो हो जाएंगे रोजगार, ये सामाजिक निर्धनता से यानी सामाजिक असुविधा से संबंधित नहीं है। बाकी बेरोजगारी हो गया यानी अनएम्प्लॉयमेंट, वंचन हो गया, उसके बाद निर्धनता हो गया, ये सब सामाजिक असुविधा से संबंधित है। रोजगार जो है वह सामाजिक असुविधा से संबंधित नहीं है, तो ऑप्शन डी करेक्ट आंसर हो जाएंगे। 28 नंबर क्वेश्चन, देखिए क्वेश्चन क्या करा कि इनमें से कौन, क्या करा क्वेश्चन कि इनमें कौन मानव निर्मित आपदा नहीं है, सुनामी या फिर भोपाल गैस कांड या फिर थ-, थ्री माइल आइलैंड या फिर, अ, चेरनोबिल, ठीक है। Which is not man made fact disaster, which is not man made disaster. तो ये जो हुज-, सुनामी है ये प्रकृति का तरफ से आता है, क्या आता है, ये प्रकृति का तरफ से आता है, तो ये क्या हो जाएंगे, मानव निर्मित आपदा नहीं होंगे। बाकी ये सब क्या है, ब-, भोपाल गैस कांड हो गया, उसके बाद चेरनोबिल हो गया, ये सब थ्री माइल आइलैंड हो गया, ये सब जो कांड हुआ है, ये सब जो आपदा आया है, ये तो मानवीय भूल के कारण हुआ। क्या हुआ है, मानवीय भूल के कारण। भोपाल गैस त्रासदी में क्या हुआ था, भोपाल गैस कांड में कि वहाँ गैस मतलब जो लीक हो गया था, मतलब जहरीली गैस पूरा शहर में फैल गया था, तो आदमी रात को सो करके था तो पूरा आदमी मतलब, अ, सो करके ही रह गया, मतलब डेथ कर गया था, ऐसा जहरीली गैस था, ठीक है। तो ये सब क्या है, मानवीय भूल के कारण ये सब आपदा आती है। बाकी सुनामी तो ये प्रकृति का तरफ से आता है, तो ऑप्शन एक करेक्ट आंसर आएंगे 28 नंबर क्वेश्चन का, ठीक है। तो कितना क्वेश्चन कवर किए, 28 क्वेश्चन कवर किए। सारा क्वेश्चन से काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, कोई भी क्वेश्चन को आप नहीं छोड़ेंगे, सभी क्वेश्चन को याद रखने की कोशिश करेंगे।
और जो भी क्वेश्चन आपको समझ में नहीं आया तो प्लीज़ कमेंट करके बताएंगे क्या है नहीं है, ठीक है। जो भी क्वेश्चन आपको डाउट लगे कि इसका आंसर ये होना चाहिए तो वो कमेंट करके आप बताएंगे, कमेंट सेक्शन आपका खुला हुआ, ठीक है। तो आपसे रिक्वेस्ट की जाती है कि अगर आप चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लें, क्योंकि पूरी तरह से आपको तैयारी की जाती है, वो चीज़ आपको यहाँ प्रोवाइड की जाती है जो बोर्ड एग्जाम के लिए काफ़ी महत्वपूर्ण होता है और अच्छे मार्क्स लाने के लिए अच्छा मटेरियल होना बहुत जरूरी होता है जो आपको यहाँ प्रोवाइड की जाती है, ठीक है। अगर आप वीडियो को लाइक नहीं किए हैं तो प्लीज़ वीडियो को भी लाइक कर दीजिए, क्योंकि वीडियो बनाने में काफ़ी मेहनत लगती है, ठीक है। तो रखिए अपना ख्याल, मिलेंगे फिर नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।